Hello friends, welcome to my channel all about jobs में। फ्रेंड्स, CSL यानी कि COCHIN Shipyard Ltd की तरफ से एक बहुत ही अच्छे रिक्रूटमेंट के लिए नोटिफिकेशन निकल के आया है, जिसमें डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपको सैलरी 25,900 पर मंथ मिल जाएगी। ऑल ओवर इंडिया किसी भी स्टेट से आप लोग बिलोंग करते हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। मैं इस वीडियो में डिटेल्स नोटिफिकेशन के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ कि कौन सी पोस्ट निकल के आया है, उसके बाद एलिजिबिलिटी क्या रखा गया है, selection procedure and application procedure क्या होने वाली है, तो हर एक चीज़ एक एक करके डिटेल्स में डिस्कस करूंगा और लास्ट में वेबसाइट में जाके दिखाऊंगा इसमें अप्लाई कैसे करना है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन अच्छे समझ में आ जाए। तो नेक्स्ट चलते हैं Official Notification की तरफ। तो फ्रेंड्स, ये है इसका Official Notification जो आप लोग देख पा रहे हो कि COCHIN Shipyard Ltd की तरफ से आया है। तो फ्रेंड्स, नोटिफिकेशन स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया हो तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाले सारी अपडेट मिल सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा LIKE करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं डिटेल्स नोटिफिकेशन की। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट ऑफ ऑल ये कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब है, कोई परमानेंट जॉब नहीं है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं डिटेल्स पोस्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट पोस्ट है शिप Design Assistant Mechanical के लिए। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 8 है, जिनमें से जनरल कैंडिडेट के लिए 6, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए 1 और एससी कैंडिडेट के लिए 1 वैकेंसी है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग मैकेनिकल इंजीनियरिंग में से 3 साल का डिप्लोमा करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो और उसके साथ आपका मिनिमम 2 साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट है शिप Design Assistant इलेक्ट्रिकल के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 4 है, जिनमें से जनरल कैंडिडेट के लिए 2 वैकेंसी है और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए 2 वैकेंसी है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में से 3 साल का डिप्लोमा करके रखे हो तो उसके लिए अप्लाई कर सकते हो और उसके साथ मिनिमम 2 साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट पोस्ट है शिप Design Assistant इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 2 है, जिसमें जनरल कैंडिडेट वाले अप्लाई कर सकते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग में से 3 साल का डिप्लोमा करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो और उसके साथ मिनिमम 2 साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। इसमें अप्लाई करने के लिए हर एक केस में आपके डिप्लोमा पे मिनिमम 65% मार्क्स होनी चाहिए। कुल मिला के टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 14 निकल के आया है। एक बात कर लेते हैं कॉन्ट्रैक्ट पीरियड की। तो फ्रेंड्स, यहीं पे इनिशियली आपको 6 मंथ्स के लिए हायर किया जाएगा और उस 6 मंथ्स में आपका परफॉर्मेंस चेक किया जाएगा। अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहा तो उसके बाद 2 ईयर 6 मंथ्स के लिए इसको एक्सटेंड कर दिया जाएगा, यानी कि आपका टोटल जॉब का ड्यूरेशन 3 इयर्स तक रहेगी। बात कर लेते हैं सैलरी के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहीं पे फर्स्ट ईयर में आपको सैलरी 24,400 पर मंथ मिल जाएगी। सेकेंड ईयर में twenty five thousand one hundred per month मिल जाएगी और थर्ड ईयर में twenty five thousand nine hundred per month मिल जाएगी। और उसके साथ एक्स्ट्रा आवर वर्क की सबसे आपको कॉम्पेंसेशन प्रोवाइड किया जाएगा, जिसका डिटेल्स यहीं पे मेंशन किया हुआ है। तो आप लोग आपके हिसाब से उसका डिटेल्स चेक कर लेना। बात कर लेते हैं एज लिमिट के बारे में। तो फ्रेंड्स मैक्सिमम एज लिमिट यहीं पे थर्टी फाइव ईयर्स रखा गया है। उसके अलावा अगर आप लोग S C S T O B C और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हो तो उन लोग को as per government norms age relaxation मिल जाएगी। जैसे एस सी एस टी कैंडिडेट के लिए पाँच साल का, ओ बी सी कैंडिडेट के लिए तीन साल का और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए टेन ईयर्स का एज रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगी। बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीड्योर के बारे में। तो फ्रेंड्स सिलेक्शन प्रोसीड्योर में फर्स्ट होगा आपका ऑनलाइन टेस्ट। अगर आप लोग ऑनलाइन टेस्ट में क्वालिफाई करोगे तो उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन सक्सेसफुली कंप्लीट होने के बाद आपका प्रैक्टिकल टेस्ट होगा। अगर आप लोग प्रैक्टिकल टेस्ट में क्वालिफाई करोगे तो उसके बाद आपका सिलेक्शन यहीं पे हो जाएगी। नेक्स्ट बात कर लेते हैं ऑनलाइन एग्जाम पैटर्न के बारे में। तो फ्रेंड्स टोटल ऑनलाइन एग्जाम को दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। जनरल नॉलेज में से फाइव क्वेश्चंस रहेगी, जनरल इंग्लिश में से फाइव क्वेश्चंस, रीजनिंग में से फाइव क्वेश्चंस, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में से फाइव क्वेश्चंस और आप लोग जो भी डिसिप्लिन के लिए अप्लाई करोगे उस डिसिप्लिन में से आपका थर्टी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेगी। टोटल आपका फिफ्टी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेगी। फिफ्टी मार्क्स का एग्जाम होगा। हर एक क्वेश्चंस के लिए वन मार्क्स कंसिडर किया गया है और इसमें टोटल एग्जामिनेशन के लिए टाइम ड्यूरेशन रखा गया है सिक्सटी मिनट्स। इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रखा गया है। अगर आप लोग ऑनलाइन टेस्ट में क्वालिफाई करोगे तो उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। बात कर लेते हैं क्वालिफाइंग मार्क्स के बारे में। तो फ्रेंड्स जनरल कैंडिडेट के लिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स लाना होगा आपको ऑनलाइन टेस्ट में क्वालिफाई करने के लिए और एससी कैंडिडेट के लिए फोर्टी परसेंट मार्क्स लाना होगा ऑनलाइन टेस्ट में क्वालिफाई करने के लिए। और उसके बाद होगा आपका प्रैक्टिकल टेस्ट, जिसमें आपको एक ड्राइंग दिया जाएगा, आपको उसको ऑटोकैड यूज करके उसको करना होगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं एग्जामिनेशन सेंटर के बारे में। तो फ्रेंड्स यहीं पे आपका ऑनलाइन टेस्ट और प्रैक्टिकल टेस्ट होगा CSL कोची केरला पे। तो फ्रेंड्स ये है इसका डिटेल्स एग्जामिनेशन पैटर्न। नेक्स्ट बात कर लेते हैं मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में। तो फ्रेंड्स यहीं पे आपका डिप्लोमा में जितना भी परसेंटेज ऑफ मार्क्स है उसके बेसिस पे आपको ट्वेंटी मार्क्स प्रोवाइड किया जाएगा। उसके बाद आपका ऑनलाइन टेस्ट होगा जिसमें आपको फिफ्टी मार्क्स का एग्जाम होगा और उसके बाद आपका थर्टी मार्क्स का प्रैक्टिकल टेस्ट होगा। टोटल आपका हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम होगा। अगर आप लोग इसमें क्वालिफाई करोगे तो उसके बाद आपका सिलेक्शन यहीं पे हो जाएगी। उसके अलावा फ्रेंड्स अगर आप लोग हायर क्वालिफाइड हो यानी कि B B tech, M E M tech वगैरह करके रखे हो तो आप लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं हो, इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हो। नेक्स्ट बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ी के बारे में। तो फ्रेंड्स यहीं पे जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए एप्लीकेशन फ़ी थ्री हंड्रेड रुपीज़ रखा गया है और S C, S T, P W D candidate के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं रखा गया है, उन लोगों के लिए कम्प्लीटली फ्री है और एप्लीकेशन फ़ी आप लोगों को ऑनलाइन सबमिट करना होगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं एप्लीकेशन प्रोसीड्योर के बारे में। तो फ्रेंड्स एप्लीकेशन प्रोसीड्योर यहीं पे ऑनलाइन रखा गया है। इसका जो Official Website है आपको उसी वेबसाइट में जाके आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करके सबमिट करना होगा।
Next friends, online application form fill करने के बाद आपको उसको प्रिंट आउट करके फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख देना है। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के बाद आपको उसका हार्ड कॉपी कहीं पे सेंड नहीं करना है। बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो friends, online application form already start हो चुकी है 19 जनवरी 2022 से और इसमें अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट रखा गया है फिफ्थ फरवरी 2022। उसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप लोग ऑनलाइन टेस्ट के लिए जाते हो तो फ्रेंड्स आपको कोई भी ट्रैवलिंग अलाउंस वगैरह प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। उसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आपका कोई भी डाउट्स है तो क्वेश्चन है तो आप लोग इसी ईमेल आईडी पे कांटेक्ट करके आपका डाउट्स वगैरह क्लियर कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये है इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन। नेक्स्ट मैं आप लोगों को दिखाया था इसमें ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है। तो फ्रेंड्स, अप्लाई करने के लिए आपको इसी लिंक पे आना होगा। आने के बाद फर्स्ट आपको रजिस्टर ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपके सामने रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाएगी, जिसमें फर्स्ट आपको आपका नेम फिल करना है। उसके बाद आप लोग जो भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो उसको आपको यहीं से चूज़ करना होगा। उसके बाद आपको आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहीं से चूज़ करना होगा। उसके बाद आपको आपका जेंडर और मैरिटल स्टेटस यहीं से चूज़ करना होगा। नेक्स्ट आपको आपका डोमिसाइल स्टेट यहीं से चूज़ करना होगा। उसके बाद आपको आपका कैटेगरी यहीं से चूज़ करना होगा। नेक्स्ट उसके बाद अगर आप लोग एक सर्विसमैन हो तो येस कर सकते हो, नहीं तो नो कर सकते हो। अगर आप लोग CSL में अभी काम कर रहे हो तो उस केस में येस कर सकते हो, नहीं तो नो कर सकते हो। अगर आपके फैमिली में कोई भी रिलेटिव CSL में काम करता है तो उसका डिटेल्स आप लोग यहीं से चूज कर सकते हो। उसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप लोग पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हो तो उसका डिटेल्स भी आप लोग यहीं से चूज कर सकते हो। नेक्स्ट आपको आपका डेट ऑफ बर्थ यहीं पे फिल करना होगा और उसके बाद एज ऑटोमेटिकली यहीं पे फिल हो जाएगी। नेक्स्ट उसके बाद आपको आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर यहीं पे फिल करके कैप्चा फिल करना होगा और उसके बाद आपको आई हेयर बाई ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और उसके बाद आपको सबमिट एंड कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। सबमिट एंड कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगी और उसके बाद आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे एक एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगी। उसके बाद आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए आपको लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपको आपका एप्लीकेशन नंबर जो आपको एसएमएस के थ्रू पे मिला होगा उसको आपको यहीं पे फिल करना होगा। उसके बाद आपको आपका डेट ऑफ बर्थ और कैप्चा कोड यहीं पे फिल करके लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगी और आप लोग वहां से आपका एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये है इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन और फॉर्म फिलअप का डिटेल्स में इस Official Notification का पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा, आप लोग वहां से चेकआउट कर सकते हो। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किए हो तो जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि मैं जो भी वीडियोस बना के यूट्यूब में अपलोड करता हूँ उसका लिंक वगैरह मैं वहाँ पे शेयर कर देता हूँ। अगर आप लोग कोई भी नोटिफिकेशन यहीं पे मिस कर देते हो तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से चेकआउट कर सकते हो। उसके अलावा जॉब के रिलेटेड अगर कोई भी न्यूज़ या तो इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ और आगे भी शेयर करता रहूँगा। और उसके साथ एग्जाम का सिलेबस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ। तो अभी के अभी हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाए, आप लोगों को भी फायदा मिलेगा। और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगी और अप्लाई करने का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगी। आप लोगों में से कौन-कौन इसके लिए अप्लाई कर रहे हो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और अगर आपका कोई भी डाउट्स है तो क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किए हो तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाले सारी अपडेट मिल सके।
और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा LIKE करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नया जॉब नोटिफिकेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, thank you.